नमस्कार। पूरे सरकारी सिस्टम ने मिलकर उत्तर प्रदेश के संभल में पाँच मुस्लिम नौजवान युवकों को मस्जिद में सर्वे करने के लिए मार दिया। उत्तर प्रदेश में बटोगे तो कटोगे वाली जो थ्योरी दी गई, उसका प्रैक्टिकल अब बिल्कुल साफ तौर पर सड़कों पर दिखने लगा है। उत्तर प्रदेश में डेढ़ महीने में दो दंगे हो गए। उत्तर प्रदेश में ये क्यों हो रहा है? उन पाँच युवकों का, इस देश के वो भविष्य, उन पाँच युवकों की मौत का जिम्मेदार कौन है? आज इस पर बात करेंगे। हमारे साथ प्रोफेसर लक्ष्मण यादव जी हैं। लक्ष्मण यादव जी, डेढ़ महीने में दो दंगे हो गए उत्तर प्रदेश में। मुगलों ने 500 साल राज किया है इस देश में, तो क्या आप मुसलमानों से उनके 500 साल का बदला लेगी सरकार? क्या लगता है आपको?
बहुत शुक्रिया प्रज्ञा जी इस ज़रूरी और ज्वलंत विषय पर बातचीत करने के लिए। निश्चित रूप से सवाल ये है कि राम मंदिर का जब फैसला आया, सुप्रीम कोर्ट ने शायद वो भावनाओं के आलोक में वो फैसला दिया था, ये इस देश को भूलना नहीं चाहिए, सबूत उस तरह के नहीं थे। आ, लेकिन उस समय आ, ये माना गया कि चलिए एक बहुत बड़ी आस्था का केंद्र था बाबरी मस्जिद बनाम राम मंदिर, तो चलिए विवाद खत्म हुआ, कोर्ट का फैसला आ गया, अब मंदिर बनेगा, अब ये विवाद खत्म हो जाएगा, मस्जिद से मंदिर की लड़ाई खत्म हो जाएगी, कुछ और सवाल होंगे देश में। लेकिन उस समय भी हम लोग ये बात कह रहे थे कि आरएसएस ने दो तीन हजार ऐसे चिन्हित किए हैं जगहें जहाँ पर वो कहते हैं कि पहले मंदिर था, वहाँ मस्जिद बना दी गई तोड़ करके, हमें वापस वो सारे स्थल चाहिए। तो उसके बाद ये बहस तेज होने लगी कि भाई ऐसा होगा क्या। फिर आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत का एक बयान आया और बयान ये था कि हमें हर मस्जिद के नीचे से मंदिर नहीं खोजना चाहिए, राम मंदिर सबसे बड़ा केंद्र था, मामला खत्म हुआ, छोड़ा जाए। लेकिन आरएसएस प्रमुख के बयान को भी न मानते हुए उत्तर प्रदेश इस समय पूरे देश में हिंदू मुस्लिम झगड़े का, सांप्रदायिक नफरत का सबसे बड़ा केंद्र और प्रयोगशाला बन रहा है। आपने अपने सवाल में एक बहुत शानदार लाइन बोली है प्रज्ञा जी, मैं उसे दोहराकर अपने उत्तर में जोड़ रहा हूं कि पहले उसका एक नारा दे करके एक थ्योरी बताई गई, अब उसके प्रैक्टिकल किए जा रहे हैं। ये प्रैक्टिकल करके बताया जा रहा है कि नहीं नहीं अब मस्जिद मस्जिद है, उसको उसके नीचे मंदिर है, इसका हम तुरंत याचिका दायर करेंगे, एक दिन में उसके सर्वे का आदेश आ जाएगा, एक बार सर्वे हो जाएगा दोबारा फिर होगा।
हम्म।
ये प्रयोग है और ये संयोग नहीं है, प्रयोग है।
जी।
और ये केवल इसलिए प्रयोग है क्योंकि इस देश में सांप्रदायिकता की आग लगा करके, मंदिर मस्जिद के झगड़े लगा करके, गरीब कमजोर मजलूम को दंगे में लपेटा जाए, उनको उकसा करके पत्थर मारने पर वो किया जाए।
हम्म, हम्म। तो क्या लक्ष्मण यादव जी एक बात बताइएगा, 500 साल मुगलों ने राज किया तो क्या बाबर ने क्या बनवाया, क्या हटवाया, क्या रखा, इसका जिम्मेदार क्या देश का मुसलमान हो गया है क्या? अब सब मुसलमानों से सरकार बदला लेगी क्या? ये हो क्या रहा है? मुझे मुझे समझना, इस चीज को समझ नहीं पा रही हूं मैं कि हो क्या रहा है उत्तर प्रदेश में। डेढ़ महीने में दो दंगे हो गए।
बिल्कुल ठीक बात है, आप बहराइच हुआ उसके बाद यहाँ पर भी हुआ। बहराइच में तो ऐसा कोई मामला भी नहीं था। आप सोचें, आप मस्जिद के नीचे मंदिर खोजा जाए केवल इसी बात से मुसलमान मारे नहीं जाएंगे। ऐसा भी होगा कि मस्जिद के सामने डीजे बजेगा, तो क्या इस देश में अब मस्जिद के सामने से डीजे भी ना बजे? टेलीविजन पर बैठ करके बड़े-बड़े विचारक, चिंतक, जिनके नेता बीजेपी आरएसएस के सिंपैथाइजर, जिनके अपने बच्चे किसी अच्छे कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ते हैं लाखों रुपए की फीस वाले में, और हम तो देश भर में रोज मतलब कई साल से ये बात चीख करके कह रहे हैं कि उनके जो सक्षम है उनके बच्चे विदेश पढ़ते हैं, और वो यहाँ पर आग लगाते हैं कि अब हिंदू ये भी नहीं कर पाएगा, मस्जिद के सामने से डीजे नहीं बजेगा मस्जिद का। तो बहराइच में वो हुआ और अब जो है यहाँ पर हुआ। बहराइच में एक बीजेपी के विधायक ने ही बीजेपी के लोगों पर एफआईआर किया, पता नहीं कोर्ट में उस, उस पर कोई फैसला दिया कि नहीं, यहाँ सर्वे का फैसला जल्दी दे दिया। अब आपका सवाल जो मूल सवाल है प्रज्ञा जी, असल में ये आग इसलिए लगवाई जा रही है कि कोई 500 साल का बदला नहीं लेना है, दो काम करने हैं। मुसलमानों को दुश्मन बनाकर पेश करो साफ तौर पर, वोट डालने जाएं तो बंदूक तान दो, उनको I card check करने के बहाने उन्हें घर में लपेट दो, उनको वोट न डालने दो। लोकतंत्र, आज तो संविधान दिवस के दिन हम और आप बात कर रहे हैं ना, कितना महत्वपूर्ण दिन है आज ये बात कहने का। संविधान की सबसे बड़ी शर्त, एक वादा, एक करार यह था कि हम एक व्यक्ति एक वोट का अधिकार और एक वोट की एक कीमत, हिंदू मुसलमान जात धर्म सब पे ऊपर। इसी Uttar pradesh का असली मॉडल यह है कि वोट नहीं डालने देंगे अगर आप मुसलमान हैं तो, सीधे तौर पे कहा गया। और इसके सबूत दिए समाजवादी पार्टी ने, तो बाकायदे इसके सबूत दिए, चुनाव आयोग ने कुछ नहीं किया। एक तरफ ये है कि मुसलमानों को उनका हक छीन लो, उनको अपमानित करो, उनको जलील करो, उनके मस्जिद के सामने डांस करो, उनको आपत्तिजनक गाने बनवा करके बजाओ, उनको उनको शिक्षा रोजगार न दे करके देश का सबसे बड़ा दुश्मन बनाओ। और दूसरी तरफ हिंदुओं को गोलबंद कर दो ताकि न जाति जनगणना पर बात हो, न बेरोजगारी पर बात हो, न शिक्षा बर्बाद हो रही उस पर बात हो, न महंगाई पर बात हो। हिंदू नाम पर कोई बाबा यात्रा निकालने लगेगा, कोई कहेगा बटोगे तो कटोगे। ये है असली खेल और इसकी वजह से 500 साल का हिसाब बाबर का बदला जो है अकरम से लिया जाएगा और गरीब दोनों खेमे में जो है ना वो मारा जाएगा। और इसका प्रयोगशाला बन रहा है Uttar pradesh, जो पूरे संविधान पर सबसे बड़ा संकट बन चुका है।
हम्म।
साफ तौर पर ये बात है। जी
लक्ष्मण यादव जी, आपने बिल्कुल बहराइच का जो जिक्र किया उसमें मैं एक बात और जोड़ूंगी कि सरकार के काम करने का जो अंतर है वो बिल्कुल साफ तौर पर देखा गया। इसी Uttar pradesh में बहराइच में दंगा होता है, तब एक हिंदू युवक की जान चली जाती है, विरोध में आए लोग लाठी डंडा लेकर बड़े-बड़े यात्राएं निकाल रहे होते हैं, नारे लगा रहे होते हैं, उनके बीच में पुलिस बउआ बनकर चल रही होती है। इसी Uttar pradesh के संभल में दंगा होता है, विरोध में लोगों के बीच में पुलिस बंदूक तान कर खड़ी हो जाती है। ये कैसा अंतर है सरकार के काम करने का, डॉक्टर लक्ष्मण यादव जी?
अ, ये साफ दिख रहा है प्रज्ञा जी, ये ये इतना साफ दिख रहा है कि अगर बस आप देखने के लिए आंख खुली रखे हों तो आपको साफ नजर आ जाएगा कि इनमें और उनमें अंतर क्या है।
हम्म।
कब जो है एसपी लाइव आकर के कहेगा कि अब गोली मार देंगे, अगर आप आएंगे तो हम आपको गोली मार देंगे, हम कड़ी कार्रवाई करेंगे, हम एनएसए लगाएंगे, हमने 800 लोगों को अ, मतलब अ, बेनाम अनाम लोगों, अज्ञात लोगों के नाम एफआईआर दर्ज कर लिए।
हम्म।
तो 800 लोगों के नाम जब अज्ञात एफआईआर दर्ज होती है, इसका मतलब ये है कि हजारों लोग को पकड़ के पुलिस ले जाए, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि अज्ञात में सब आ गए।
हम्म। हम्म।
ये पुलिस का रवैया है। इसी Uttar pradesh में थोड़ा और पीछे जाएं तो गौ तस्करी के विवाद में इंस्पेक्टर सुबोध सिंह की हत्या हो गई। पुलिस थे, वर्दी में थे, सब कुछ था। पुलिस जब अपने लोगों को नहीं बचा पा रही है, पुलिस अपना परमानेंट डीजीपी नहीं ले आ पा रही है, पुलिस को पुलिस खोज रही है, इतने तरह के अपराध हो रहे हैं, लेकिन ये निर्देश पुलिस का नहीं है, ये निर्देश उन नेताओं का है जिनके हाथ में पुलिस है।
हम्म। हम्म।
मैं तो कई बार सोचता हूं, एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल कि एक आईएएस आईपीएस एसोसिएशन जैसा कुछ होता है, क्या उसको नहीं लग रहा कि किस जगह कानून का रक्षा करना आपका जिम्मेदारी है, लेकिन वोट न डालने देना आपकी जिम्मेदारी कब हो गई?
हम्म, हम्म।
अगर कोई आ, सरकार आपसे कह रही है कि फला बूथ पर इतने परसेंट वोट से ज्यादा होनी नहीं चाहिए वोटिंग, ये सब लोग जान रहे हैं, बस ये कहीं अखबार में नहीं लिखा है, कोई बयान नहीं दे रहा है, इसका मतलब सबूत नहीं है, पर्याप्त सबूत है, दो दो पर्ची दे दो, और इस बूथ पर चूंकि मुस्लिम है, यहां पर भाजपा विरोधी हैं, तो वोट न डालने दो, और पुलिस अधिकारी उस काम में लग जा रहे हैं।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
पुलिस अधिकारी जाति देखकर, धर्म देखकर कहां गोली मारना है, कहां जेल में डालना है और कहां चुपचाप निकल लेना है, ये जब आप होते हुए देख रहे हो तो इसका मतलब आप कहां कानून के राज से चल रहे हो, संविधान के राज से कहां चल रहे हो। आपके सामने जब मुसलमान होता है, आपके सामने जब कोई ऐसा व्यक्ति होता है जिसको आपको चिन्हित कर दिया गया है कि इनको तो लाठी मार करके कुछ भी कर लेना है, सर्वे होने वाला है, सर्वे होने के नाम पर जब आप जा रहे हो तो क्या पुलिस को, प्रशासन को या लोकल इंटेलिजेंस को ये नहीं पता था कि वहां विवाद हो सकता है?
हम्म।
आपने कोई तैयारी की थी?
बिल्कुल। चलाइए।
आपके और पुलिस एक एक प्रज्ञा जी एक और बड़ी महत्वपूर्ण बात, ये जो सर्वे करने वकील गया, वकील के साथ कौन लोग थे जो नारा लगा रहे थे और उनके आसपास भी पुलिस खड़ी थी। जय श्री राम का नारा लग रहा था उन बस्तियों में चढ़ाते हुए कि अब लेके रहेंगे मंदिर, ये है रामलला, हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे, यहां से शुरू हुआ है हर मंदिर।
और इन्हीं कुछ नारों की वजह से ही एक अफवाह उड़ गई कि तोड़फोड़ हो रही है मस्जिद में, जिसके बाद ये विवाद उग्र होता गया। क्या आपको लगता है कि पुलिस ने अब जितनी सुरक्षा के इंतजामात किए हैं, आरएफ लगी है, तमाम सुरक्षा बल लगा हुआ है, क्या ये जब Uttar pradesh से डॉक्टर लक्ष्मण यादव जी मंदिर मस्जिद का मुद्दा इतना सेंसिटिव है, तब कहाँ थी फोर्स? क्या ये जानबूझकर कराया गया?
एग्जैक्टली।
जो जो उग्र करना चाह रहे थे फिर वो बाद में शांत क्यों करेंगे? ये भी बहुत बड़ा सवाल लोग उठा रहे हैं।
कई बार ये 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 बात होती है, जैसे आप मुकदमा कर दिया जाएगा वहीं के सांसद विधायक पर, बशर्ते कि वो बीजेपी का नहीं है, बीजेपी वाले का मुकदमा होगा तो उसका कुछ होगा नहीं। हमें एक बात समझनी है कि क्या, चलिए थोड़ा टेक्निकल इशू पर बात कर लेते हैं। 19 नवंबर को सर्वे हुआ, मतलब एक दिन में कोर्ट में कोई जाता है, याचिका दायर करता है कि आईने अकबरी में फला बात लिखी है, बा, बाबर की किताब में ये फला बात लिखी है बाबरनामा में, इसके नीचे ढाई सौ साल पुरानी मस्जिद है, उसके पीछे ये मंदिर था, हरिहर मंदिर था।
हम्म।
कोर्ट के सामने जिला न्यायालय में ये बात गई, जिला न्यायालय ने कह दिया कि हाँ ठीक है सर्वे कराओ। मैं एक सवाल पूछना चाह रहा हूं कि अयोध्या में जब खुद उत्खनन के कार्य चल रहे थे, अब तो खैर वो मामला चूंकि शॉर्ट आउट हो गया इसलिए बार बार उस पर कुछ कहने का मन नहीं होता, लेकिन फैक्ट क्या है, बौद्धिस्ट अवशेष वहां मिले कि नहीं मिले, बुद्ध के अवशेष मिले कि नहीं मिले? आज कोई बौद्धिस्ट अगर जाकर कहे कि ये जो धाम है, ये मंदिर है, इसमें जो मूर्ति है, इसका जरा हमें सर्वे करना है, हमें लगता है ये बुद्ध की मूर्ति है, इस मंदिर में लगे इमारत में पत्थर और सामान जो लगे हैं वो बुद्ध के हैं, क्या कोई जिला न्यायालय, छोड़िए हाई कोर्ट, यह अपील का स्वीकृति देगी कि हाँ ये बुद्धिस्ट लोग सही कर रहे हैं, जाओ जरा सर्वे कर लो? ये एक मंदिर का सर्वे कराने वाले लोग मस्जिद के लिए चले गए तो मस्जिद का सर्वे करने की छूट दे। Point number one. Point number two ये है कि अगर 19 नवंबर को अगर वो लोग इतना आतंकी थे, दंगाई थे, बलवाई थे, तो पहले दिन जब सर्वे हुआ तब क्यों ये नहीं हुआ, पथराव क्यों नहीं हुआ? पहले दिन जब सर्वे हुआ तब क्यों ये सारी चीजें नहीं हुई? पहले दिन तो चुपचाप सर्वे हो गया और सारे लोग अपने घरों को चले गए। फिर जुम्मा आता है, जुम्मे की नमाज के वक्त भी पुलिस अलर्ट रहती है, कुछ भी नहीं होता है। फिर ये अचानक मतदान मतगणना के बाद 23 नवंबर को ये सब हुआ, 24 नवंबर को अचानक सुबह अचानक सब कुछ हुआ कि भाई सर्वे टीम जाएगी, सर्वे टीम गई, सर्वे टीम चली भी गई। क्या सुबह सुबह जाते ही सर्वे टीम पर हमला हो गया? नहीं हुआ। ये फैक्ट्स हैं। अब मैं तो ये मैं ये कहते हुए भी कह रहा हूं कि अगर कोई निष्पक्ष और तटस्थ जांच होगी तो एक एक पहलू का जांच होगा। जब वो लौट रहे हैं, नारे लग रहे हैं, अफवाह उड़ रही है, और उस समय आप किसी की भावनाओं को, आपकी भावना अगर भावना है तो दूसरा भी अगर एक धर्म में आस्था रखता है तो वो भी उनमें भावनाएं आहत होंगी, तो वो भी भावनाओं को भावनाओं की तरह से वो रखेगा। ये विवाद हो गया तो पुलिस विवाद होने दे रही थी क्या? पुलिस गोली चला रही है। अब ये पुलिस यूं करके सामने गोली चला रही है, उसके तुरंत बाद वहां के डीएम, कमिश्नर और एसपी का बयान आ रहा है कि हमने गोली नहीं चलाई, वीडियो है कि गोली चलाई। ये ठीक वही बात हुई कि हमने मतदाताओं को रोका नहीं वोट डालने से, जबकि वीडियो बता रहे हैं कि बंदूक तान दी भाई तुमने और मतदान प्रतिशत गिरा दिया और लोगों को लाठी मार करके तुमने बाहर किया है कि भाई यहाँ तुम्हें अधिकार भी नहीं था कि पुलिस आई कार्ड नहीं चेक करेगी, फिर भी पुलिस ने चेक किया। तो सबूत जब होते हैं तो उसका बस ये होता है कि निष्पक्ष जांच तो इस देश में होगी कहाँ? अखलाक के फ्रिज में क्या था, जुनैद कैसे मरा, पहलू खान को कौन लिंच किया, रकबर को कौन लिंच किया, किस पर किसको न्याय मिल गया। अरे भाई, आज इस देश में जेएनयू का एक शोधार्थी उमर खालिद चार साल हो गया जेल में, ट्रायल तक नहीं हुआ है।
जी। हम्म। हम्म।
आपने मुसलमानों को यहाँ पहुँचा दिया है, आप केवल अफवाह।
और लक्ष्मण यादव जी ये भी तो देखिए कि इसी Uttar pradesh में फैसलों के लिए, न्याय के लिए देश के लोग कहाँ कहाँ पैर घिस जाते हैं, छाले पड़ जाते हैं कोर्ट के चक्कर काटते काटते। लेकिन यहाँ तो तुरंत फैसला बिजली की रफ्तार से,
एग्जैक्टली, और यहाँ वो, और कोर्ट ने तुरंत यहाँ ये एक दिन में जैसे ही याचिका सर्वे हो गया, मतलब आप कल्पना, मैंने यही कहा, आज भी मैं कह रहा हूँ, इस देश का सबसे बड़ा विवाद अगर आस्थाओं का होगा, और कल चूँकि बौद्धिस्ट लोग देखिए संख्या में बहुत कम है और वो बुद्ध को मानते हैं, चूँकि इस तरह से विवाद नहीं होता, वरना इस देश का सबसे बड़ा विवाद खड़ा हो जाए अगर बुद्ध को मानने वाले अपनी खुदाई करवाने लगे कि चलो भाई हमारे आस्था के साथ खिलवाड़ कौन किया, हमारे बुद्धिस्ट अवशेषों का विनाश किसने किया।
और सर्वे भी हो गया। हम्म, सर्वे भी हो जाता है तुरंत। हम्म। हम्म। हम्म।
उस समय तो मुगल आए नहीं थे, उस समय तो तुर्क आए नहीं थे, तो ये बुद्ध के खिलाफ जो युद्ध हुआ है उसका हिसाब होने लगा।
हम्म। हम्म।
ये इसमें कोई रास्ता नहीं मिलेगा। आप बुद्ध, आप मुसलमानों को 500 साल का हिसाब लेने के लिए बार-बार बाबर को गाली, बार-बार इन, इन चीजों को दे करके मौजूदा वक्त में जाति के नाम पर जो चेतना फैल रही है, जाति जनगणना की मांग हो रही है, हिस्सेदारी की मांग हो रही है, सवाल पूछे जा रहे हैं, इसलिए कोई नारा दे रहा है बंटोगे तो कटोगे, जबकि सवाल ये हो रहा है कि आपकी सरकार है, आपके शासन में कितना रोजगार मिला, कितना न्याय मिला, कितनी सुरक्षा मिली, हिसाब दो ना।
हम्म। हम्म।
आप अपना हिसाब देना नहीं है, इसलिए केवल धर्म के नाम पर दंगा कराओ और मुसलमानों को आप टारगेट बना के बुलडोजर चलाओ। ये तो सुप्रीम कोर्ट ने इसे Uttar pradesh में बुलडोजर रोका ना प्रज्ञा जी, वरना आरोप लगने मात्र से Uttar pradesh में बुलडोजर से घर गिरा दिए गए।
हम्म। हम्म।
तो ये बड़ा चिंताजनक है जी।
तो एक बात बताइए, एक तरफ तो ये लोग कहते हैं कि जो मुसलमान है वो बड़े पत्थरबाज है, खूंखार हैं, आताताई हैं, इतने भयानक हैं, और दूसरी तरफ कह रहे हैं कि मुसलमानों ने ही आपस में गोली मार ली, हमने तो गोली चलाई नहीं। तो इस पर आप क्या कहेंगे?
अब देखिए, ये एक तो अभी आ, सवाल
क्या कोई इतना मूर्ख होता है कि खुद ही आपस में गोली चला लेता है, आपस में गोली मार ले, मार लेता है?
हाँ, जैसे आज मैं सुन रहा था वहाँ के एसपी का बयान, तो वो कह रहे थे कि सरकारी गाड़ी नहीं जली है, प्राइवेट गाड़ी जल गई, निजी।
जी वाह। और निजी गाड़ी से पुलिस वाले क्या करने आए थे सरकारी काम के लिए?
पुलिस के लोग निजी गाड़ी से क्यों घूम रहे? सरकारी काम कर लिए, मतलब आपात स्थिति हो गई थी, कोई छुट्टी पर रहा होगा, घर में रहा होगा, पुलिस ने अचानक उन्हें बुलाया होगा, निजी गाड़ी से वो आ गए होंगे।
हम्म।
मतलब मैं, मुझे याद आ रहा है कि इलाहाबाद में विद्यार्थी आंदोलन कर रहे थे, तो सादे ड्रेस में सबसे पहले लाठी मारने वाले लोग सादे ड्रेस में पहुँचे।
हम्म। हम्म। हम्म।
पुलिस को ऐसा क्या हो जाता है कि सादे ड्रेस में और बड़े गुप्त तरीके से ये सब करते हैं। असल में मैं तो कहूँगा कि जाँच का विषय है, लेकिन मैं अफसोस के साथ ये भी जोड़ दूँ कि ऐसी कोई निष्पक्ष और तटस्थ जाँच अब इस देश में होगी, इसकी मुझे उम्मीद बहुत कम है कि गोली कौन मारा और कौन मर गया।
हम्म।
बहुत कम उम्र के लोग मार दिए गए। ये वही संभल है, ये वही जिले हैं जहां पर भाई देखिए, अगर एक मंदिर और मस्जिद के बीच एक तो झगड़ा आप खड़ा कर रहे हैं, अभी कल को ये आरएसएस का पुराना नारा था कि अभी अयोध्या झांकी है, मथुरा काशी बाकी है, तो काशी वाले में ज्ञानवापी में।
हम्म हम्म।
और एक जोड़ा तथ्यात्मक चीज जरा जान लें प्रज्ञा जी कि इस देश में सबसे बड़ी भूमिका मानी जाती है जस्टिस चंद्रचूड़ की। अभी तो रिटायर हो गए हैं जस्टिस चंद्रचूड़, और रिटायर होने के बाद अब उनको ये देखा जा रहा है कि भाई बड़े महत्वपूर्ण थे। अयोध्या मामले में जो उन्होंने फैसला लिखा है वहां एक खिड़की दरवाजा खोल दिया जिससे ये विवाद पैदा हो गया। उपासना स्थल अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे जो बना था वो इसीलिए लाया गया था क्योंकि मंडल के विरोध में कमंडल मंदिर का आंदोलन चल रहा था।
हम्म।
तो बार-बार आरएसएस ये बात कह रहा था कि हमें कई मस्जिदों के नीचे से मंदिर खोजना है।
जी।
तो उन्नीस सौ इक्यानवे का उपासना स्थल अधिनियम लाया गया कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जो भी धार्मिक स्थल जैसे हैं उन्हें उसी रूप में मान लिया जाएगा, उनके साथ छेड़खानी नहीं होगी।
हम्म। राइट। हम्म।
राम मंदिर फैसला लिखते समय जब भगवान को याद करके चंद्रचूड़ लिख रहे थे और जिसके बाद एक दिन आता है कि त्योहार मनाने प्रधानमंत्री चीफ जस्टिस के घर पहुंच जाते हैं, वो ज्ञानवापी के मामले में सुप्रीम कोर्ट में इसको कोट किया गया।
हम्म।
ज्ञानवापी 2022 मई 2022, शायद 20 या 21 मई 2022 का मामला है। उस समय कोर्ट कहता है कि देखो भाई, कौन सा धार्मिक स्थल पूर्व में क्या था, इसकी जांच करने से उपासना स्थल अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे हमें रोकता नहीं है।
हम्म।
ये व्याख्या की justice G Y D Y Chandrachud ने, और डी वाई चंद्रचूड़ ने वो गलियारा खोल दिया जिससे आग की लपट पहले संभल पहुंची है और फिर जाने कितनी जगह पर जा सकती है कि भाई चलो अब धार्मिक स्थल की मूल में क्या था, उसके पूर्व में क्या था, उसके बुनियाद में क्या था, इसके लिए सर्वे, इसके लिए खुदाई, इसके लिए झगड़ा, कुछ भी आप कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
ये जहर बो करके वो चले गए।
बिना एक बिना दूसरे पक्ष की बात लिए,
आ, ये तो उन्होंने कहा नहीं था, ये बाकी लोग प्रयोग में लाते हैं, ये जैसे आ, बोला नहीं गया था।
क्योंकि तो फैसला आया इसमें मुस्लिम पक्ष तो ये कह रहा है कि आपने तो मुस्लिम पक्ष की बात ही नहीं सुनी और आप सर्वे करने के लिए निकल आए।
हम्म। वही तो बात है कि अगर यह देश में न्याय होता तो इस तरह के सवालात सामने नहीं आते। मैं फिर से एक सवाल पूछता हूं, बौद्धिस्ट लोग गए कि अयोध्या में जो खुदाई हो रही जरा हमारा भी पक्ष ले लो, सुना ही नहीं गया।
हम्म।
आज अगर जाकर के आप कह दो कि ये हम हम भी जरा खुदाई,
सपा आरोप लगा, लक्ष्मण यादव जी, सपा आरोप लगा रही है कि ये जानबूझकर कराई गए दंगा है जो संभल में हुआ, आप इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, मेरा मानना साफ तौर पर यह है कि ये पूरी तरह से नियोजित, प्रायोजित परिस्थितियाँ हैं। ये घटनाएँ हुई नहीं है, ये बाकायदे कराई गई हैं।
हम्म। क्या लाभ है और किसको लाभ देख रहे हैं आप?
ये इसमें भारतीय जनता पार्टी उसी दंगाई और नफरत के माहौल को आगे बढ़ाना चाहती है, जिसके जरिए वो बटोगे तो कटोगे वाली राजनीति या लखनऊ की कुर्सी सिक्योर हो जाए, दिल्ली में दावेदारी पुख्ता हो जाए। एक लाइन में हमने सारी बात कह दी। इसलिए देश को जितनी बड़ी नफरत की आग में डालना है डाल दो, जहाँ दंगा कराना है करा दो, पुलिस का इस्तेमाल करो, न्यायपालिका आपका साथ देने लग रही है और टेलीविजन बैठ करके ये कहेगा कि पत्थर मार दिया तो गोली मार दोगे, पत्थर मार दिया, देखो पत्थरबाज हैं, देखो ये हैं आतंकवादी हैं, देखो दंगाई बलवाई हैं, और 800 लोगों के नाम अज्ञात है तो जिसको मन करे उसको जेल में डाल दो। तो ये एक सुनियोजित साजिश है। भारतीय जनता पार्टी का यही मॉडल है। वो इस देश में संविधान को कतई दिल से नहीं मानते, वो इस देश को हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए तो काम कर रहे हैं। वो उन्होंने संविधान का विरोध किया उन्नीस सौ उनचास के तीन चार दिन बाद 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान लागू हुआ और 26 नवंबर उन्नीस सौ तीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ऑर्गेनाइजर में आरएसएस लिख रहा है कि ये संविधान तो गड़बड़ है, ये हमारा संविधान है ही नहीं, इसको हम मानते ही नहीं।
हम्म।
फिर उन्नीस सौ छियासी में इसका विरोध किया, उन्नीस सौ तिरानवे में इसका विरोध किया, अभी दो सौ, अभी 400 सीट मांग रहे थे कि संविधान बदल जाए।
हम्म।
ये आरएसएस और बीजेपी की साजिश है। वो इस देश में संवैधानिक मूल्यों के आधार पर सबको सबके हिस्से का हक अधिकार दे नहीं पा रहे, शिक्षा रोजगार दे नहीं पा रहे, वहां वैकेंसी नहीं हो पा रही। ये Uttar pradesh है, 5 साल से टेट और पेट की डिग्री लेकर के बच्चे बैठे हैं, वैकेंसी करा नहीं पा रहे और एक भी एग्जाम ढंग से करा नहीं पाया और नौकरी वहाँ पे हुई नहीं, महँगाई इतनी कम, कोर्ट डांट फटकार कर रही है, पूरी तरह से फेल है Uttar pradesh की सरकार।
हम्म।
तो उ, आप उस फेल पर चर्चा न करें, इसलिए दंगा पर चर्चा करें। इसलिए तो चलो भाई मस्जिद के नीचे से मंदिर खोजो, यही एक काम बचा रह गया है और इसलिए यह भाजपा की साजिश है। समाजवादी पार्टी ने बिल्कुल सही सवाल पूछा है, आपने उपचुनाव जैसे कराए हैं, क्या इससे लोकतंत्र बचेगा? क्या इतने परसेंट लोग जब वोट ही नहीं डाल पाएँगे, चिन्हित करके बंदूक तानी जाएगी, तो इस पे चर्चा ना हो।
हम्म।
इसलिए इस तरह के विवाद तुरंत तुरंत लाए जा रहे हैं। और दुर्भाग्यपूर्ण यह है कि 4 से 5 नौजवानों की जान चली जाए। इस देश में एक एक जान की कीमत है और इसका जवाब कौन देगा? उनके परिवार को, जैसे वो गोपाल मिश्रा बहराइच में मारा गया, कौन पूछ रहा है कि आज उसके परिवार के साथ क्या हो रहा होगा, क्या उसका न्याय मिला, उसके परिवार किस मुश्किल में है। वैसे ही आज ये नहीं मरा या कोई पांच चार पांच मुस्लिम नौजवान मर गए तो कल को ये इनकी परिवार को कौन रक्षा करेगा? ये बीजेपी का मॉडल है, बीजेपी का एजेंडा है और बीजेपी ही ये सब करा रही है।
हम्म।
ये, ये साफ तौर पर दिखता है क्योंकि सरकार आपकी है, आप चाहते
और देश की और देश की मीडिया मीडिया पर भी बहुत बड़े-बड़े सवाल खड़े होते हैं। मेन स्ट्रीम मीडिया से सवाल गायब हैं कि जब सर्वे करने के लिए टीम गई तो फिर कहाँ थी पुलिस, कहाँ था पुलिस बल, कहाँ थे ड्रोन? जब आपको पुलिस को हर एक छोटी-छोटी जानकारी रहती है, पुलिस का अपना एक इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस होता है, पत्थर कहाँ से आ गए, कहाँ से लाए गए, इन सवालों का कोई जवाब देने वाला नहीं है, पुलिस बउआ बनी बैठी है। नकाबपोश लोग कहाँ से आ गए, कौन थे नकाबपोश लोग, वो प्राइवेट गाड़ियां कहाँ से आ गई, ना कोई सवाल पूछने वाला है मेन स्ट्रीम मीडिया में और ना ही कोई जवाब देने वाला है। अच्छा, एक चीज मैं लक्ष्मण यादव जी चल, चल, चलते चलते आपसे एक और बात पूछ लूं, पहली नजर में आपको इसका जिम्मेदार कौन लगता है? सीधा सवाल अंत में।
देखिए, इसका सीधा सीधा जिम्मेदार इस देश में नफरत की आग लगाने वाले, हिंदू मुसलमान के नाम पर राजनीति की रोटी सेकने वाले, इस नफरत में गरीब कमजोर मजलूम बच्चों को झोंक करके अपनी कुर्सी बचाने वाले साफ तौर पर इसके जिम्मेदार हैं। और वो कुर्सी बचाना चाहते हैं ताकि रोज आप मंदिर मस्जिद के नाम पर लड़ते रह जाओ। मंदिर वाले भी भूखे हैं, मस्जिद वाले भी भूखे हैं, बेरोजगार। इधर एक, एक बड़ा अच्छा शेर है कि इंसान परेशान यहाँ भी है वहां भी, इंसान में हैवान यहाँ भी है वहां भी, दोनों तरफ गरीबी है, भुखमरी है, बेकारी है, उस पर तो बात ही नहीं हो रही। ये प्रायोजित एक मॉडल है, याद रखना, ये बहुत खतरनाक मॉडल है। ये मॉडल वही भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस के विचार के मानने वाले लोग हैं।
हम्म,
अच्छा, इसका मैं एक बात जवाब में जोड़ दूं, ये जो याचिका करता है ये कौन आदमी है, इसका भाजपा से क्या रिश्ता है, इसका आरएसएस से क्या रिश्ता है?
हम्म,
तो भाजपा आरएसएस का आदमी याचिका करे, भाजपा आरएसएस के पक्ष में माहौल बने, जय श्री राम का नारा भीड़ वहां जाकर के लगाए और अचानक से सब दंगा हो जाए। मीडिया तो देखिए ये सवाल नहीं पूछेगी, आपने बहुत जरूरी बात कही कि मीडिया को केवल ये दिख रहा है पत्थर क्यों मारा, पत्थर कहां से आया, कहां से ये सब जुटा।
हम्म, हम्म, हम्म,
दिल्ली दंगे में सारे मुसलमान जेल में हैं, दिल्ली दंगे में हिंदुओं ने कुछ नहीं किया था।
हम्म,
मतलब अगर दो तरफ से लड़ाई हो रही है तो दो तरफ से लड़ाई में दोनों तरफ के लोग तो जेल में होंगे।
हम्म,
तो ये एक मॉडल है जिसमें आप मुसलमान को इतना कमजोर कर दो कि कल को उनके बीच का कोई कट्टरपंथी खड़ा होकर कहे कि अब तो सड़कों पर उतर करके मुसलमानों बदला लेना है, अब चाहे जान, यही चाहती है बीजेपी आरएसएस, यही चाहती है कि आप पत्थर मारो, यही चाहती है कि आपके सब्र का इम्तिहान इतना हम लेते जाएं कि आप एक पत्थर मारो, उसके बाद हम गोली मारेंगे, हम जेल में डालेंगे, हम एनएसए लगाएंगे। ये है उनके दोषी प्रज्ञा जी। और मीडिया इस पर बात नहीं करना चाहती है। एक पत्रकार ने एक दिन के लिए बोल दिया कि एक दिन सर्वे हुआ था, दूसरे दिन की क्या जरूरत थी। और सर्वे हो रहा है, एलआईयू होती है, लोकल इंटेलिजेंस यूनिट होती है, पुलिस होती है, एसएचओ होता है, वहां के चौकी इंचार्ज होता है, वहां पुलिस होती है।
हम्म, यस, राइट।
और पुलिस और डीएम एसडीएम के पास वहां के लोकल प्रभावशाली दोनों पक्ष के लोगों के नाम होते हैं कि अगर कोई चीज होनी है तो दोनों पक्ष के लोगों को बुलाया जाए, दोनों पक्ष से बातचीत की जाए और एक राय मशवरा किया जाए कि भाई ये
हम्म। इलाके को सील कर दिया जाता है लक्ष्मण जी, पूरा इलाका सील हो जाता है।
एग्जैक्टली आप इतना बड़ा काम करने जा रहे हैं तो इसका मतलब आप चाहते थे कि पत्थर हो जाए। अच्छा पत्थर नहीं हुआ तो लौटते समय नारा भी लगवा दो कि जो मतलब चढ़ाओ इतना, एक समय के बाद जाते थे आपका सब्र टूटे और फिर हमें मौका मिल जाए हमें ये दिखाने के लिए कि देखो अब जेलें तुम्हारा इंतजार कर रही हैं, बुलडोजर तुम्हारा इंतजार कर रहा है। वही दोषी हैं प्रज्ञा जी जो इस नफरत की आग में अपनी रोटी सेक कर अपनी कुर्सी महफूज करना चाह रहे हैं और गरीब कमजोर मजलूम के बच्चे जो अच्छी शिक्षा नहीं पाए, अच्छा रोजगार नहीं पाए, वो इसकी भेंट चढ़ेंगे। सीधा सा फॉर्मूला यही है।
जी।
जी।
चलिए लक्ष्मण जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपने समय दिया, दर्शकों का भी बहुत बहुत आभार। तो किस तरीके से Uttar pradesh में बटोगे तो कटोगे की पिच तैयार की जा रही है, किस तरीके से जो एक थ्योरी दी गई उसके बाद उसका प्रैक्टिकल जमीन पर दिखने लगा है, आज उस पर बात कर रहे थे। हमने Uttar pradesh में डेढ़ महीने में दो दंगे देखे, पहला बहराइच और अब संभल। सब कुछ आपकी आंखों के सामने है। आप बटोगे तो कटोगे थ्योरी को जब समझेंगे तो बहुत कुछ आपको साफ दिखाई देने लगेगा। फिलहाल के लिए इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार।